Hi Everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। तो यार कैसे हो, अच्छी तरीके से पढ़ाई कर रहे हो कि नहीं? ऑलरेडी यार बहुत सारे स्ट्रैटेजी वीडियो हम आपके लिए बना बना के दे रहे हैं कंटिन्यूअसली, और उम्मीद करता हूं अच्छी तरीके से आप उसको फॉलो कर रहे होंगे और आपके बोर्ड एग्जाम्स के लिए अच्छी तरीके से प्रिपरेशन भी कर रहे होंगे। तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि टेंथ का ऑलरेडी एक बार पढ़ा के कंप्लीट हो चुका है, पूरा का पूरा सब्जेक्ट के लेक्चर वीडियो सब चैप्टर्स के प्रेजेंट है, आप सर्च करोगे तो आपको मिल जाएगा। लेकिन साथ ही में दोस्तों आपको एक और चीज बता दूं कि हमारा दूसरा बैच चल रहा है और उसमें भी हम लोग बहुत बेहतरीन तरीके से आपको हर एक सब्जेक्ट पढ़ा रहे हैं, ठीक है। तो साइंस का अभी जस्ट मैंने कंप्लीट किया chapter number four environmental management science part two का। वैसे ही मैथ्स पार्ट टू पे फिर से आ चुके हैं और मैथ्स पार्ट टू का आप देखोगे तो यहाँ पे हमारा चैप्टर नंबर फोर जिसका नाम क्या है दोस्तों, geometric construction, one of the most easiest topic, लेकिन मजेदार है, लेकिन थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड एट टाइम है। क्यों? क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिनको कंस्ट्रक्शन में थोड़ा सा ना चक्कर आता है, क्योंकि उनको ना वो वो ज्योमेट्रिक बॉक्स यूज करके, वो वो डिवाइडर कंपास यूज करके, वो स्केल में थोड़ा कभी कभी यूज करने में दिक्कत आता है। देखो टेंशन लेने की जरूरत नहीं, बिल्कुल ईजी तरीके से आपको मैं बताने वाला हूँ, इतना ईजी होगा कि आपको बहुत अच्छा लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पे geometric construction lecture number one है, आज पहला लेक्चर बात करेंगे और इसी में हम लोग डिस्कस करेंगे Practice Set 4.1 और उसके कुछ बेसिक्स के पार्ट, ठीक है। ये वीडियो एंड तक देख लेना, पूरा Practice Set 4.1 सॉल्व कराएंगे, आप लोग को बहुत अच्छा लगेगा, ध्यान से देखना। और साथ ही में दोस्तों Instagram पे और टेलीग्राम पे अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो जरूर से ज्वाइन कर लो, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, खासकर टेलीग्राम पे जिसपे आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलेंगे आने वाले समय में, ठीक है। तो ज्वाइन कर लेना फटाफट। चलिए बढ़ जाते हैं आगे, जाते हैं। पहला जो टॉपिक है हमारा इस चैप्टर का जो कि है कंस्ट्रक्शन ऑफ सिमिलर ट्रायंगल। जैसे कि आप जानते हो कि पहले चैप्टर में हमने सिमिलर ट्रायंगल क्या होता है डिस्कस कर लिया। सिमिलर ट्रायंगल जो कि बहुत ज्यादा इजी भी होता है, ये आप जानते हो। अब अगर कोई भी ट्रायंगल, दो ट्रायंगल सिमिलर तौर पे हमें दिए हुए हैं अगर एग्जाम में या फिर कोई भी क्वेश्चंस में दिए हुए हैं, तो सबसे पहले वो दो ट्रायंगल को हम किस प्रकार ड्रॉ कर सकते हैं, ऐसा हमें क्वेश्चंस पूछा होता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे क्या होता है ना कि हमारे पास जो ट्रायंगल्स होते हैं अगर सिमिलर है, जैसे एग्जांपल के तौर पे यहां पे मैं बताने की कोशिश करता हूं, let's suppose कि we have two triangles here, ठीक है, this is one triangle and this is two triangle. मैं थोड़ा रफ में बताऊंगा, टेंशन मत लेना, कि अगर मेरे पास दो ट्रायंगल है जिसका नाम है ए बी सी और इसका नाम है दोस्तों P Q R, let suppose दो ट्रायंगल है, तो अगर ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर है तो इसका मतलब क्या होगा कि इनके जो साइड्स होंगे, जैसे ये ए बी है तो इसका साइड पी क्यू, ये क्या हो जाएगा, रेशियो में आ जाएंगे, और ये हम जानते हैं it is the property of the similar triangle, तो वो सभी प्रॉपर्टीज भी हमें काम आएंगे, ठीक है। तो A B upon P Q हो जाएगा, फिर दूसरा क्या है ये बी सी, तो बी सी अपॉन क्या ये क्यू आर हो जाएगा, and that will be equal to what, ये ए सी है और ये पी आर है, तो ए सी अपॉन पी आर हो जाएगा। और इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, corresponding sides of similar triangle.
ये होता है हमारा, अगर कोई दो ट्रायंगल सिमिलर है तो उसके साइड्स भी क्या हो जाते हैं, रेशियो में इक्वल हो जाते हैं, that is nothing but the corresponding sides of similar triangle. उसी प्रकार ये जो एंगल होगा एंगल बी, ये एंगल क्यू के बराबर होगा, या एंगल सी एंगल आर के बराबर होगा, या एंगल ए और एंगल पी के बराबर होगा। तो इसका मतलब क्या है कि ये तीनों एंगल भी सेम हो जाते हैं because of the corresponding angle of the similar triangle, ये हम जानते हैं। तो सी एस एस टी यानी corresponding sides of similar triangle और C A S T that is corresponding angle of the similar triangle, ये दोनों ही फंडामेंटल प्रॉपर्टीज हमें यूज होने वाले हैं इस चैप्टर के अंदर। तो ये सब चीज को रिकॉल कर लेना क्योंकि ये सब चीज ऑलरेडी फर्स्ट चैप्टर सिमिलैरिटी के अंदर हम पढ़ चुके हैं, तो ध्यान से देखना। अब जाते हैं सीधा एक क्वेश्चन की तरफ। एक क्वेश्चन है हमारा, इसको हम लोग सीखेंगे कि किस प्रकार दो सिमिलर ट्रायंगल को ड्रॉ किया जाता है, एंड सीधा फिर आपको Practice Set पे लेके जाऊंगा। तो Practice Set में टोटल चार एग्जांपल है, उसमें से आपको मैं स्टार्टिंग के तीन कराऊंगा, बहुत ईजी है, और चौथा वाला जो है वो एकदम सेकंड के जैसा सेम है, तो वो आप लोग कर सकोगे होमवर्क के तौर पे। तो चलो मैं सबसे पहले इस क्वेश्चन को कराता हूं। अगर यहां पे देखो क्वेश्चन क्या पूछा है, ट्रायंगल एबीसी ट्रायंगल पीक्यूआर को क्या है, सिमिलर है, ठीक है, जिसमें एबी का वैल्यू 5.4, बीसी का वैल्यू 4.2, एसी का वैल्यू 6.0 दिया हुआ है। एबी का रेशियो पीक्यू के साथ थ्री टू टू दिया हुआ है। हमें बोला है कि एबीसी और पीक्यूआर को कंस्ट्रक्ट करो। कभी भी याद रखना, जब भी कोई कंस्ट्रक्शन आता है तो सबसे पहले हमें जो बनाना होता है वो होता है दोस्तों रफ फिगर या फिर रफ डायग्राम जिसको बोलते हैं। तो रफ फिगर बना लो। रफ फिगर बनाने के लिए आप स्केल का इस्तेमाल कर लेना अच्छी तरीके से। जैसे मैं आपको अभी मैं आ, करने जा रहा हूं, जैसे मेरे पास ट्रायंगल का ऑप्शन है यहाँ पे, तो मैं डायरेक्टली ट्रायंगल ले लेता हूँ। ये एक ट्रायंगल है और समझ लो कि मेरे पास ये एक और ट्रायंगल है, ठीक है। ये दो ट्रायंगल है मेरे पास और इसका नाम मैं दे सकता हूं, पहले ट्रायंगल का नाम मैं दे दूंगा एबीसी, तो इसका नाम मैं रखता हूं एबीसी और इसका नाम मैं रखता हूं पीक्यूआर। ये दो मैंने नाम रख लिए सिमिलर। ये क्या हो गया, रफ, क्योंकि मुझे पता नहीं है ना कि कितना सेंटीमीटर का कौन सा है, मुझे पता नहीं है, तो मैंने मतलब ऐसा ड्रॉ किया है कि समझ जाओ कि दिखने में ये ट्रायंगल ऐसा दिखेगा। और एक और चीज आपको ध्यान में रखने की जरूरत वो है कि कभी भी ऐसा जब क्वेश्चन आपको पूछेगा सिमिलर ट्रायंगल वाला, सिमिलर ट्रायंगल वाला क्वेश्चन पूछेगा, कंस्ट्रक्शन का पूछेगा, तो एक चीज के ऊपर हमेशा गौर करना जो कि है इसका नाम। इसका नाम क्या है, एबीसी, इसका नाम है पीक्यूआर। तो कोई भी कॉमन नहीं है, ये एबीसी अलग है, पीक्यूआर अलग है, कोई कोई सेम सेम नहीं दिख रहा है ना, सीआर अलग है, बी और क्यू अलग है, ए और पी अलग है, इसका मतलब दो अलग अलग ट्रायंगल बनेंगे। लेकिन कभी कभी ऐसा भी होता है कि कुछ नाम सेम हो जाते हैं, जो सेकंड एग्जांपल मैं कराऊंगा Practice Set का ना, वो वैसे ही एग्जांपल है। तो कभी कभी नाम ना एक वर्टेक्स जो होता है वो सेम हो जाते हैं, तो उसमें ना ट्रायंगल चिपक के बनता है, टच होके बनता है। तो वो कैसे बनता है बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले जो बेसिक वाला होता है दो अलग अलग ट्रायंगल सिमिलर के केस में वो कैसे बनाते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या याद रखना है कि जैसे हम एक चीज समझते हैं, रफ फिगर बना लिया, उसके बाद आ जाओ किसके अंदर, हमारा क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि ट्रायंगल एबीसी जो है, क्या बोल रहा है, इसको मैं अलग कलर से लिखता हूं, चलो व्हाइट ले लेता हूं। चलो ट्रायंगल मेरा एबीसी है, क्या है, सिमिलर टू ट्रायंगल पीक्यूआर है। और अगर ऐसा होता है, we know that, अगर ऐसा होता है तो इसके जो करस्पॉन्डिंग साइड से वो रेशियो में आ जाएंगे, यानी कि ये हो जाएगा एबी अपॉन पीक्यू, ये इक्वल हो जाएगा किससे, बीसी अपॉन क्यूआर से, एंड ये हो जाएगा इक्वल टू किससे, एसी अपॉन पीआर से। समझ में आ रहा है कैसे हुआ? Because reason क्या लिखोगे, corresponding sides of similar triangle.
ये लिख दिया, समझ में आ गया, इतना आपको समझ में आ गया, बेसिक है यार ये तो एकदम बेसिक है, ये लिख दिया। अब एक चीज यहाँ पे बोल रखा है कि ए बी और पी क्यू का रेशियो थ्री बाई टू है, मतलब थ्री टू टू है। तो यहाँ पे हम लोग ऐसा लिख सकते हैं क्या कि A B upon P Q, इसको आप इक्वेशन नंबर वन मान सकते हो। ये A B upon P Q जो है ये कितना है, three upon two, three ratio two का मतलब थ्री अपॉन टू होता है, इसको इक्वेशन नंबर टू मान लो। तो ये A B upon P Q के जगह पे मैं थ्री बाई टू लिख सकता हूं, तो ये three by two equal to इसके भी बराबर इसके भी बराबर हो जाएगा। मतलब इन शॉर्ट अगर मैं बात करूं, यहां पे एक लाइन खींचता हूं, यहां पे सबसे पहले इसको थोड़ा सा मैं साइड में बाजू में करता हूं, एक सेकेंड, दिख रहा है आपको? ओके दिखेगा। ये यहाँ पे एक लाइन खींचता हूं मैं, वेट, यहाँ पे देखना, ध्यान से देखना बच्चे लोग, ये आपको अभी समझ में आएगा अच्छी तरीके से मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ। कि A B by P Q three by two है, मतलब ये जो A B by P Q जो होगा इज इक्वल टू ये B C upon Q R जो होगा, ठीक है, इज इक्वल टू ये A C upon P R जो होगा, ये तीनों के तीनों ए सी अपॉन पी आर जो है, ये तीनों के तीनों का जो वैल्यू होगा वो क्या होगा, थ्री बाई टू होगा, क्योंकि एक का वैल्यू अगर थ्री बाई टू है तो सभी के वैल्यू थ्री बाई टू हो जाएंगे, and that is nothing but is equal to three by two. तो आप लिख सकते हो रीजन फ्रॉम, फ्रॉम वन एंड टू, इसके वजह से आया ये। यहाँ पे भी एक लाइन खींच दो चाहिए तो, यहाँ पे भी एक लाइन ऐसा आप खींच सकते हो सो दैट वो स्पेस को हम लोग यूज कर पाए डायग्राम बनाने में। अब यहाँ पे देखो ये तीनों हो गया, जिसमें आपको कुछ कुछ चीजें पता है। एबी का वैल्यू 5.4 है, डाल दो। एबी का वैल्यू जो है अगर आप देखोगे, एबी का वैल्यू जो है वो है 5.4 अपॉन पीक्यू। पीक्यू का वैल्यू पता है क्या मुझे? नहीं पता है, तो मैं लिख दूंगा PQ is equal to BC का वैल्यू आप जानते हो जो कि दिया हुआ है 4.2 अपॉन क्यूआर का वैल्यू नहीं पता है तो लिख दो क्यूआर वैसे का वैसे ही, इज इक्वल टू एसी का वैल्यू आप जानते हो जो कि दिया हुआ है 6 अपॉन पीआर का वैल्यू मुझे पता नहीं है, एंड ये सभी का वैल्यू बराबर है थ्री बाई टू के। अब मैं क्या करता हूं, एक एक करके लेता हूं और सबका आंसर निकालता हूं। तो पहले मैं ये लेता हूं, इज इक्वल टू ये लेता हूं, that is 5.4 upon P Q is equal to three by two. अगर मैं लेता हूं तो ये क्या हो जाएगा, P Q multiply by three, five point four multiply by two, तो क्या हो जाएगा, सॉल्व कर लो इसको, तो क्या हो जाएगा बताओ मुझे। तो P Q will be equal to what, P Q will be equal to what, P Q will be equal to 5.4 multiply by two divide by three हो जाएगा, ठीक है। तो 1.8 मल्टीप्लाई बाय 2 मतलब पी क्यू का वैल्यू आ जाएगा 3.6, पी क्यू का वैल्यू आ गया 3.6, ठीक है, करेक्ट है कि नहीं? पी क्यू का जो वैल्यू है वो कितना आ रहा है, 3.6 आ रहा है, ठीक है। यहां से हम लोग को पी क्यू मिल गया, ठीक है। इसको सॉल्व करके 5.4 multiply by 2 is nothing but one, uh, ten point eight और इसको 3 से डिवाइड करोगे तो 3.6 आएगा। वैसे ये निकाल लो 4.2, सेकेंड वन 4.2 ये डिवाइड बाय क्यू आर ले लो और इज इक्वल टू क्या ले लो, थ्री बाई टू ले लो। इसको सॉल्व कर लो तो ये क्या हो जाएगा, Q R will be equal to what, Q R will be equal to 4.2 multiply by 2।
whole divided by three, ठीक है। तो इसको करते हैं हम लोग सॉल्व, तो कितना आ जाएगा देखो फोर, अ, ये हो जाएगा 1.4 मल्टीप्लाई बाय 2 is nothing but 2.8। तो ये कितना आ रहा है, 2.8 आ रहा है, करेक्ट, बिल्कुल सही आ रहा है। तो हमारा क्यू आर का वैल्यू आ जाएगा 2.8, 2.8 सेंटीमीटर दिया है क्या? हाँ सेंटीमीटर दिया है तो लिखा करो सेंटीमीटर, यहाँ पे भी मैं लिखा नहीं, यहाँ पे सेंटीमीटर लिखा करो। तो क्यू आर का वैल्यू 2.8 सेंटीमीटर मिल गया। यहाँ तक समझा बच्चे, यहाँ तक समझ में आ गया होगा आपको। ये दो वैल्यू मिल गया, पीक्यू मिल गया, क्यूआर मिल गया। पीआर भी निकाल लेते हैं, तो ये वैल्यू इज इक्वल टू ये वैल्यू ले लो, क्या हो जाएगा देखो ध्यान से, तो ये सिक्स अपॉन पी आर है is equal to three by two है, करेक्ट है। Six upon P R is equal to three by two ये वैल्यू लिया, तो ये हो जाएगा P R will be equal to what, P R will be equal to what, six multiply by twelve divide by three, six multiply by twelve, sorry twelve नहीं टू है, six multiply by two divide by three, तो कितना हो जाएगा ट्वेल्व बाय थ्री यानी कि फोर। तो पी आर का वैल्यू कितना आ गया, फोर सेंटीमीटर। तो देखो यहाँ पे तीनों वैल्यू मिल गया हम लोग को, कौन कौन से तीन वैल्यू मिल गए, पीक्यू मिल गया, क्यूआर मिल गया, पीआर मिल गया। बाकी एबी, बीसी और एसी तो दिया हुआ है, मतलब ये ती-, दोनों ट्रायंगल का, ये दोनों ट्रायंगल का एबी, बीसी, एसी, पीक्यू, क्यूआर और आर, पीआर जो भी है, ये तीनों का वैल्यू हमें मिल गया है। और अब हम जो कंस्ट्रक्शन करते हैं हमेशा से यार स्केल का आपको क्या लगेगा, एक स्केल लगेगा, एक पेंसिल लगेगा और एक कंपास लगेगा, जिसमें आपका पेंसिल लगा होता है ना, डिवाइडर बोलते हैं नॉर्मल तौर पे, वो लगेगा। अब इसको हम लोग सॉल्व करते हैं, चलो फटाफट से। तो सबसे पहले हम लोग क्या बनाएंगे, यहाँ पे एबीसी बनाएंगे। एबीसी बनाने के लिए नीचे क्या है, एबी का वैल्यू है। Let suppose कि मैं सबसे पहले एबी बनाऊंगा, तो एबी क्या है हमारे पास, देखो एबी हमको दिया हुआ है 5.4 सेंटीमीटर। तो हम लोग क्या निकालेंगे सबसे पहले 5.4 सेंटीमीटर क्या ड्रॉ करेंगे, समझ लो मेरे आपको स्केल लेना है, स्केल से आप 5.4 सेंटीमीटर इतना तो आप कर लोगे ना यार। देखो मेरे पास स्केल बड़ा वाला है नहीं, ठीक है, मैं कोई स्कूल वगैरह में पढ़ाता नहीं हूं, इसके लिए मेरे पास कुछ है नहीं फिलहाल में, ठीक है। मार्केट में मिलते हैं, मैं खरीद के ला सकता हूं, लेकिन ये बहुत सिंपल चीज है। 5.4 सेंटीमीटर स्केल से ड्रॉ करना आप सभी को आता होगा, पांचवी का बच्चा भी ड्रॉ करेगा। तो ये सबसे पहले आप क्या ड्रॉ करोगे, ये एबी। तो एबी का वैल्यू कितना है हमारे पास, 5.4 है। तो आपने ड्रॉ किया, ये जो आपने ड्रॉ किया, ये आपने क्या ड्रॉ किया, ये ए, ये बी, कितने का ड्रॉ किया, 5.4 सेंटीमीटर का ड्रॉ किया। अब उसके बाद आप क्या ड्रॉ करोगे, यहाँ पे आपके पास बीसी है, यहाँ पे एसी है, समझ पे आ रहा है। ये आपने एबी ड्रॉ किया 5.4 सेंटीमीटर का जो आपको बोला था। अब आपके पास ये बीसी यहाँ पे है, ये एसी यहाँ पे, तो बीसी का वैल्यू 4.2 है। तो अब आपके पास कंपास जो होगा उसमें कितना लेना है आपको, बीसी का वैल्यू लेना है 4.2 का। तो बीसी का वैल्यू मतलब बी से लेके सी तक बनेगा, तो यहाँ पे आप रखोगे और यहाँ पे आप 5 पॉइंट कितना है ये 4.2 का ऐसे आर्क जो है कट मारोगे, कट किया, आर्क बनाया। उसी प्रकार ए से क्या ज्वाइन हो रहा है यहाँ पे, ए से सी ज्वाइन हो रहा है, मतलब एसी, तो एसी का वैल्यू है 6 है। अब आप क्या लोगे, अपने स्केल से नाप के उस कंपास में 6 सेंटीमीटर लोगे, फिर ए पॉइंट में रखोगे और यहाँ पे ऐसा कट मारोगे। तो जहां पे भी ये कट हो रहा है ये पॉइंट डेवलप होगा। अब वहां से आपको क्या करना है, बस स्केल की हेल्प से आपको लाइन जोड़ देनी है और ये आपका बन गया ट्रायंगल। इसका नाम दे देना ए बी और इसका सी। तो ये बीसी कितना था, बीसी 4.2 था, इसको यहाँ पे लिख दो। ये एसी कितना था दोस्तों, 6 था, तो यहाँ पे लिख दो 6 सेंटीमीटर। खत्म, ये बन गया आपका ट्रायंगल एबीसी।
ट्रायंगल एबीसी बन गया, कंस्ट्रक्ट कर लिया आपने, ये आपका रियल बना हुआ है। वैसे दूसरा आप निकालोगे, दूसरा कैसे निकालोगे, सेम, दूसरा ट्रायंगल का नाम क्या है, PQR। तो PQR के लिए आप देखोगे रफ फिगर ये है, ऐसे ही दिखेगा। तो PQ नीचे लिखेंगे सबसे पहले PQ, PQ का वैल्यू 3.6 है, तो सबसे पहले क्या करो, PQ draw करो, कितना 3.6 सेंटीमीटर का, समझ लो ये PQ जो है कितना है, 3.6 सेंटीमीटर है। तो मैंने सबसे पहले क्या ड्रॉ किया यहाँ पे PQ, ठीक है, ये P हो जाएगा, ये Q हो जाएगा, कितने का, 3.6 सेंटीमीटर का ड्रॉ कर लिया। उसके बाद ये PQ draw करने के बाद यहां से QR है और यहां से PR है, तो QR का वैल्यू कितना है हमने निकाला हुआ है 2.8। तो मतलब आप Q पे रखोगे कंपास और 2.8 स्केल से माप के यहां पे Q पे पॉइंट रखोगे और इस प्रकार से एक आर्क कट करोगे। किस, कितने का आर्क कट किया आपने, 2.8 का, ठीक है। अब यहां पे PR बन रहा है तो PR का वैल्यू भी आपको पता है 4 सेंटीमीटर है। अब आप स्केल से नाप के आपके कंपास में 4 सेंटीमीटर ले लोगे, यहां पे P पे आपका पॉइंट होना चाहिए और यहां पे आप कट मारोगे, तो जहां पे भी आपने कट मारा इस प्रकार से आपका पॉइंट मिल जाएगा with the help of scale, आप बस उसको ज्वाइन कर लेना, ठीक है। और वो जो पॉइंट आपका मिलेगा वो क्या मिलेगा, दैट इज आर पॉइंट. तो ये बन गया P Q R. P Q का वैल्यू कितना था, लिख दिया थ्री पॉइंट, क्यू आर का वैल्यू 2.8 है तो यहाँ पे 2.8 आ जाएगा। पी आर का वैल्यू कितना था, 4 सेंटीमीटर, तो यहाँ पे लिख दो 4 सेंटीमीटर, खत्म, ये बन गया। अब आपका जो बनेगा और ये जो मेरा बना है वो थोड़ा डिफरेंट बनेगा, क्यों? क्योंकि मैंने स्केल से मेजर नहीं किया है, ये मेरा 3 पॉइंट सेंटीमीटर नहीं है, ये मेरा 2.8 नहीं है, मैंने अपने हाथ से मेजर किया, लेकिन आप लोग स्केल से बनाओगे, मेजरमेंट के साथ बनाओगे तो थोड़ा सा फ्लक्चुएट करेगा, अदरवाइज बाकी मेथड सेम है, सब कुछ सेम है, बस आपका स्केल से मेजर करके आप लोग बनाएंगे। तो मेरे साथ जैसे मैंने ये बनाया, मेरे साथ साथ बनाना, बस मैंने क्या किया, अपने हाथों से मैंने मार्किंग की है, आप लोग स्केल से मेजर करके मार्किंग करोगे, बाकी कुछ फर्क नहीं, अच्छे से करो, बहुत इजी चैप्टर है, ट्रस्ट मी, थोड़ा भरोसा करो और हर चीज अपने आप पे बहुत इजी हो जाता है, बस कोशिश करते रहना, प्रैक्टिस कर देना। तो इसी के साथ हो गया ये पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन मतलब आपका ये पहला कंस्ट्रक्शन ऑफ सिमिलर का एक एग्जाम्पल जो मैंने आपको सॉल्व करा दिया, कितना इजी था। अब ऐसे ही ये पूरा का पूरा जो Practice Set है वो बेस है। तो चलिए आइए सीखते हैं। अब समझ में आ गया कैसे सॉल्व करते हैं, कोई भी सिमिलर ट्रायंगल को ड्रॉ करने आए तो कितना इजी तरीके से ड्रॉ किया जा सकता है, समझ में आ गया, ड्रॉ कर सकते हैं अभी हम लोग। चले आगे बढ़े तो सीधा सीधा जाते हैं हमारे Practice Set के ऊपर। तो this is the Practice Set number 4.1 जो हमें सॉल्व करना है इस, अ, लेक्चर के अंदर, इस वीडियो के अंदर, ठीक है। तो ध्यान से देखोगे, अच्छे से पूरा देखोगे। चलो यहां पे सबसे पहले देखो ध्यान से क्या बोल रहा है कि ट्रायंगल एबीसी और ट्रायंगल एलएमएन सिमिलर है। एक ट्रायंगल एबीसी दिया जिसमें एबी का वैल्यू, बीसी का वैल्यू और सीए का वैल्यू, मतलब एबीसी ट्रायंगल का पूरा वैल्यू दे रखा है। कंस्ट्रक्ट करना है दोनों ट्रायंगल को जिसमें बीसी और एमएन का एक रेशियो दे रखा है, मतलब सेम जो हमने अभी सॉल्व किया उसी प्रकार का एग्जांपल है। तो सबसे पहले हमें एक चीज दे रखा है, क्या दे रखा है कि मेरा ट्रायंगल जो है A B C is similar to triangle L M N, ठीक है, ठीक है, ये दे रखा है। और उसके पहले हम लोग क्या करेंगे, उसके पहले हम लोग ये करने के पहले हम लोग अपना जो रफ डायग्राम है वो बना लेते हैं फटाफट से। रफ डायग्राम क्या बनेगा, दो ट्रायंगल अलग अलग है, ये एबीसी एलएमएन दोनों अलग अलग है, तो यहाँ पे एक बनेगा एबीसी, ठीक है, और ये बनेगा हमारा एलएमएन, ठीक है।
नाम दे दो इसको, क्या नाम दे हम लोग इसको बोलो, A B C L M N, नाम दे दिया। आपको जैसा नाम देना है, स्टार्टिंग यहां से करो यहां से करो, कोई फर्क नहीं पड़ता, नाम कैसे भी दे सकते हो। दे दिया दोनों ट्रायंगल को नाम। अब जैसे हमें पता है कि triangle ABC is similar to triangle LMN, तो उसके अकॉर्डिंगली मैं क्या बोल सकता हूं कि मेरा जो एबी होगा वो अपॉन एलएम होगा is equal to BC upon MN होगा और is equal to AC upon LN होगा। क्यों होता है ऐसा? Because of corresponding sides of similar triangle, क्योंकि ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर है बोल के रखा हुआ है, बराबर। तो इसको मैं मान लूंगा इक्वेशन नंबर वन। यहां से मैंने मान लिया इक्वेशन नंबर वन। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? इतना बहुत सिंपल है, यहां तक समझ में आ गया होगा। अब अगर ऐसा है तो एक और चीज दे रखा है कि बीसी अपॉन एमएन का जो वैल्यू है वो फाइव बाई फोर है। तो यहां पे उन्होंने दे रखा है, क्या दे रखा है कि उन्होंने बोला है कि जो बीसी अपॉन एमएन का जो वैल्यू है वो है फाइव अपॉन फोर। तो इसको मान लो इक्वेशन नंबर टू। अब जब BC upon MN five by four है तो कहीं ना कहीं हम उसमें जब डालेंगे तो ये तीनों का वैल्यू फाइव, फाइव अपॉन फोर हो जाएगा। तो हम लोग क्या बोल सकते हैं, इन शॉर्ट हम लोग क्या बोल सकते हैं कि देयरफॉर हम लोग क्या बोल सकते हैं, therefore this value AB upon LM is equal to BC upon MN is equal to AC upon LN. ये जो वैल्यू है ये किसके बराबर हो जाएगा, that is five upon four के बराबर हो जाएगा। और ये कहां से आया, from equation number one and two से आया। समझा ये चीज कहां से आया? अब जो भी वैल्यू हमें पता है वो इसमें हम डाल देंगे, एक एक करके तीनों का वैल्यू कैलकुलेट करेंगे, फिर हम लोग डायग्राम बना लेंगे। सेम पिछला जो एग्जांपल हमने देखा सेम उसी प्रकार का एग्जांपल है। तो चलो सबसे पहले AB upon LM, AB का वैल्यू, बीसी का वैल्यू, सीए का वैल्यू डाल दो इसमें, तो ये हो जाएगा एबी के जगह पे क्या लिखेंगे, 5.5 लिखेंगे। एबी के जगह पे 5.5 लिखा, नीचे एलएम है तो वो लिख दिया, इज इक्वल टू दूसरा है बीसी अपॉन एमएन, तो बीसी के जगह पे 6 लिखेंगे अपॉन एमएन, फिर इज इक्वल टू यहाँ पे एसी अपॉन एलएन है, एसी का वैल्यू कितना है, सीए का वैल्यू 4.5 है, नीचे है एलएन, और ये पूरा इज इक्वल टू क्या है दोस्तों, फाइव अपॉन फोर है, तो ये लिख दिया मैंने फाइव अपॉन फोर, और यहां पे आप एक लाइन खींच दो, ठीक है, समझ में आ रहा है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या कर सकते हैं, हम लोग एक एक करके इसको पकड़ेंगे और वैल्यू को पकड़ेंगे, तो एक एक करके सॉल्व करेंगे और सबका वैल्यू फटाफट से निकालते हैं। तो चलो फटाफट से वैल्यू निकालते हैं। तो सबसे पहले ये पकड़ा मैंने 5.5 upon L M is equal to five upon four, तो इसके वजह से हम लोग को क्या मिल जाएगा, एल एम का वैल्यू मिल जाएगा। तो एल एम का वैल्यू कितना आएगा बताओ, 5.5 मल्टीप्लाई बाय 4, ठीक है, होल डिवाइडेड बाय कितना है 5, ठीक है, तो कितना हो जाएगा five point four multiply five point five multiply by four is nothing but five four जा ट्वेंटी, ट्वेंटी टू पॉइंट टू, ठीक है, करके देखो 5.5 को, ठीक है, ये हो जाएगा फाइव फिफ्टी फाइव हो गया, ठीक है, multiply by four divide by fifty, तो ये हो जाएगा फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, मैंने पॉइंट हटा दिया, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, टू कैरी, फोर फाइव ज़ा twenty, twenty two, twenty two upon fifty, zero zero cancel, five one ज़ा फाइव, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी पॉइंट फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, फोर पॉइंट फोर वैल्यू आएगा, करेक्ट, यहाँ पे फोर पॉइंट फोर वैल्यू आएगा, ठीक है ना। जो भी है हम लोग अच्छी तरीके से इसको देख रहे हैं, क्लियर है। तो ये 4.4 बिल्कुल सही आंसर है। तो हम लोग का एलएम का वैल्यू आ गया यहाँ पे 4.4 सेंटीमीटर। देखो एलएम निकाल लिया, अब एलएम निकाल लिया, ठीक है, इसको रफ कर लो।
एल एम निकाल लिया ना, अब आप क्या निकालोगे मुझे बताओ। एल एम निकल गया, अब एम एन निकालेंगे, तो इसके लिए ये लेना पड़ेगा और ये लेना पड़ेगा। तो सिक्स अपॉन एम एन ले लिया is equal to five upon four ले लिया। तो देयरफॉर एम एन के लिए क्या हो जाएगा, M N is nothing but six multiply by four whole divided by five. तो सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर होता है, ट्वेंटी फोर बाय फाइव कर लो डिवाइड, ट्वेंटी फोर को फाइव से डिवाइड कर लो तो कितना हो जाएगा, फाइव वन जा फाइव, फाइव फोर जा ट्वेंटी, ठीक है, फिर पॉइंट डाल दिया, फोर्टी फाइव जा फोर्टी, फोर पॉइंट एट आ जाएगा। करेक्ट है, फोर पॉइंट एट बिल्कुल सही है। तो हमारा यहां से एम एन का वैल्यू मिल गया जो कि है फोर पॉइंट एट सेंटीमीटर। समझा ये चीज, एम एन का वैल्यू मिल गया फोर पॉइंट एट सेंटीमीटर। अब लास्ट में निकालेंगे हम लोग एल एन, तो एल एन निकाल लो फटाफट से, ठीक है, एल एन सॉरी हाँ ये है, ये वाला एल एन का वैल्यू है, तो four point five divide by L N is equal to five by four, ठीक है, इसको सॉल्व कर लो। तो therefore L N will be equal to what, four point five multiply by four divide by five. समझ में आ रहा है, यहां तक समझा? ठीक है, क्या हो रहा है यहां पे, फोर पॉइंट फाइव को फोर से मल्टीप्लाई करना है, ठीक है, और डिवाइड बाय फाइव करना है, तो ये हो जाएगा forty five upon fifty multiply by four, तो ये हो जाएगा, अ, वन एट्टी डिवाइड बाय फिफ्टी, तो जीरो जीरो कैंसिल, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, थ्री बचा, फाइव सिक्स जा थर्टी, थ्री पॉइंट सिक्स आ रहा है, ठीक है, एल एन थ्री पॉइंट सिक्स आ रहा है, बिल्कुल सही आ रहा है क्या? यस बिल्कुल सही आ रहा है, एल एन थ्री पॉइंट सिक्स आ रहा है, तो एल एन का वैल्यू थ्री पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर। देखो हमने तीनों सॉल्व कर लिया, ये आप लोग भी आराम से सॉल्व कर सकते हो, कोई परेशानी नहीं है। साइड में रफ कैलकुलेशन आप लोग कर लेना, आपका सॉल्व हो जाएगा। अब आपने तीनों वैल्यू निकाल लिया, ये नीचे के तीनों वैल्यू निकाल लिया, मतलब आपका जो ट्रायंगल दूसरा वाला था एल एम, एम एन और एल एन का तीनों साइड का वैल्यू निकल गया। एक तो ऑलरेडी दिया था इसका वैल्यूज और इसका भी निकाल लिया। अब हम लोग रफ डायग्राम के थ्रू निकाल सकते हैं वैल्यू फटाफट से, तो फटाफट से रफ डायग्राम बनाते हैं, सॉरी रफ डायग्राम बना लिया, अब रियल डायग्राम बनाते हैं। तो सबसे पहले क्या करना है आप लोग को, सबसे पहले आपको लेना है एक लाइन। सबसे पहले एबीसी बनाओगे तो इसके लिए बीसी ड्रॉ करना पड़ेगा सबसे पहले। तो बीसी के लिए आप क्या करो, एक सीधा लाइन कितना सेंटीमीटर का, बीसी कितना है हमारे पास, देखो ये बीसी है ना, तो बीसी कितना है, बीसी का वैल्यू देखो क्वेश्चन में ही दिया होगा, बीसी का वैल्यू सिक्स है। तो सबसे पहले आप क्या करोगे, सिक्स सेंटीमीटर का आपने क्या किया, एक लाइन बना लिया, कौन सा, बीसी का, ये बीसी है ना, तो यहाँ पे बी और सी, तो बीसी का आपने ये बना लिया, ठीक है। अब उसके बाद बीसी यहां पे है तो उसके रिगार्डिंग में क्या बनेगा, ए बनेगा इस तरह से, तो एबी का वैल्यू और यहां से एसी का वैल्यू, तो एबी का वैल्यू फाइव पॉइंट फाइव है, अगेन आपका कंपास लेना है और बी पे रख के फाइव पॉइंट फाइव कट करना है, तो यहां पे आप फाइव पॉइंट फाइव का आर्क कट करोगे। सेम यहां से सी और ए है, तो सी ए का वैल्यू कितना है फोर पॉइंट फाइव, तो अगेन आप फोर पॉइंट फाइव ले लो स्केल की हेल्प से, और यहां पे सी पे रख के फोर पॉइंट फाइव कट करो, तो जहां पे भी आपका ये कट हो रहा है एक पॉइंट डेवलप हो जाएगा, और वो पॉइंट को बस आपको स्केल से यहां पे बी से और यहां से सी पे जोड़ देना है, और वो जो पॉइंट बना है उसका नाम क्या हो जाएगा, ए। तो ये बन गया आपका ए बी सी, ये ट्रायंगल बन गया। ए बी का वैल्यू कितना था हमारे पास, फाइव पॉइंट फाइव था, ये लिख देना यहाँ पे। एसी का वैल्यू कितना था हमारे पास, फोर पॉइंट फाइव लिख देना, और ऑलरेडी मैंने बीसी का लिखा हुआ है, तो ये बन गया आपका ट्रायंगल एबीसी, ये ड्रॉ कर लिया।
सेम उसी प्रकार एक और ट्रायंगल ड्रॉ करना है जिसका नाम है एलएमएन। तो एलएमएन यहाँ पे दिख रहा है रफ डायग्राम, तो इसमें सबसे पहले नीचे क्या है, एमएन है। तो सबसे पहले आप क्या ड्रॉ करोगे नीचे, एमएन। तो एमएन ड्रॉ करना, कितना एमएन ड्रॉ करोगे, कितना सेंटीमीटर है एमएन का, देखो एमएन ढूंढो, देखो ये एमएन का 4.8 आपने निकाला हुआ है, मतलब ये कितना ड्रॉ करोगे, 4.8 का आप एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करोगे 4.8 सेंटीमीटर का, जिसका नाम है एमएन। ड्रॉ हो गया। अब क्या करना है आपको, एमएन ड्रॉ करने के बाद आपको एलएम ड्रॉ करना है और एलएम। तो एलएम का वैल्यू कितना है 4.4, तो एम पे रखो और 4.4 मार्क करो। फिर यहां से एन से क्या ड्रॉ होगा, एलएन ड्रॉ होगा, तो 3.6 यहां पे रखो और यहां पे मार्क करो। समझा ना वैल्यू कैसे लेना है, 3.6, ठीक है ना। वो कंपास जो होता है ना, कंपास से 3.6 वो लेने आता है ना यार, इतना तो आपको आ, पता होगा, ठीक है। तो यहां से आपको क्या करना है, बस एक पॉइंट जो मिल जाएगा, यहां से आपको यहां पे ज्वाइन करना है, यहां से यहां पे ज्वाइन कर देना है, बन गया आपका ट्रायंगल। नाम दे दो, ये हो जाएगा L M N. L M का वैल्यू 4.4 था, एल एन का वैल्यू था 3.6 और ऑलरेडी हमें ये 4.8 लिखा है, तो बन गया आपका triangle ABC, triangle L M N completed. कितना सिंपल है, मिल गया दो तीन मार्क्स, तीन मार्क्स का बेसिकली पूछा जाएगा, आराम से मिलेगा आपको मार्क्स। समझ में आ रहा है, समझ में आ रहा है कि नहीं दोस्तों, क्लियर? ठीक है, क्लियर हो गया। माफ करना दोस्तों, थोड़ा सर्दी मुझे हो गया है, बट मेरी आवाज आपको सही आ रही होगी। क्लाइमेट चेंज होता है तो थोड़ा बहुत हो जाता है, कोई बात नहीं। तो ये आपको समझ में आ गया, this is the very first example of practice set number 4.1, बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन पे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखो, अब ये जो क्वेश्चन है वो थोड़ा विचित्र प्रकार का है, अलग प्रकार का है। क्यों, देख के ही पता चलेगा। जैसे कि यहां पे आप देखोगे, अगर थोड़ा सा ध्यान देना, थोड़ा सा ध्यान देना, एक ट्रायंगल है PQR similar to triangle LTR। अगर आप देख पा रहे होंगे ये ट्रायंगल PQR लिखा हुआ है, ये ट्रायंगल LTR लिखा है, तो इसमें भी आर है, इसमें भी आर है, मतलब कहीं ना कहीं दोनों ही ट्रायंगल में एक वर्टेक्स कॉमन है। और अगर ऐसा होता है तो दो अलग अलग ट्रायंगल नहीं बनते, दोनों ट्रायंगल चिपक के बनते, ये कंडीशन है, याद रखना, ठीक है। तो इसका रफ डायग्राम कैसे बनेगा, सबसे पहले मैं रफ डायग्राम ही बता देता हूं आप लोग को। रफ डायग्राम कैसे बनेगा, तो समझ लो कि आपका ये एक ट्रायंगल है, ठीक है, क्या है ये आपका, ये एक ट्रायंगल है, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? बहुत सिंपल है, इसमें कुछ लॉजिक नहीं है दोस्तों, इसमें कुछ भी ऐसा लॉजिक नहीं है, ठीक है। ये एक ट्रायंगल है, ओके। अब ये जो ट्रायंगल है वो कौन सा होगा बताओ, ये ट्रायंगल PQR होगा या ट्रायंगल LTR होगा? ऑब्वियसली आप देखोगे जब रेशियो PQ अपॉन LT, तो PQ का जो है वो 3 है, LT का 4 है, मतलब PQ का जो वैल्यू है वो छोटा है, तो PQR जो ट्रायंगल होगा वो छोटा होगा। समझ में आ रहा है? तो समझ लो ये छोटा है जिसका नाम PQR अगर हम रखेंगे तो इसको हम लोग मान सकते हैं ट्रायंगल PQR, ये हम लोग मान सकते हैं, करेक्ट है। अब दूसरा हम लोग क्या मान सकते हैं, दूसरा हम लोग क्या मान सकते हैं कि एक ट्रायंगल है मेरे पास, ठीक है, जिसका नाम होगा LTR, लेकिन उसको मैं कैसे ड्रॉ करूंगा, दोनों का तो आर जो है, यहां पे भी आर और यहां पे भी आर जो है दोनों का सेम है, तो कैसे होगा, तो मैं मान लेता हूं कि समझ लो कि ये मेरा आर होगा, ठीक है, ये मेरा आर होगा, ये मेरा पी होगा और ये मेरा क्यू होगा, ठीक है। तो ये हो गया पी क्यू आर, समझ में आ रहा है, ये क्या हो गया, that is P Q R हो गया, इतना समझ में आ रहा है। अब यहां पे ध्यान लगाना है कि ये मेरा छोटा ट्रायंगल, मतलब इसके साइड में या फिर इससे चिपक के या फिर इसके ऊपर एक और ट्रायंगल आएगा जिसका नाम है LTR। तो LTR अगर ड्रॉ करना है तो LTR ये हम लोग एक्चुअल में पहली बात तो क्या ड्रॉ कर रहे हैं, ये आपका रफ डायग्राम है, ये आपका क्या है, रफ डायग्राम है। तो मतलब मेरा जो ट्रायंगल आएगा वो कहीं ना कहीं इससे चिपक के आएगा, तो ये मेरा आर तो यहाँ पे रहने वाला ही है, ठीक है। ये मेरा आर जो है वो तो मेरा रहने वाला है, एक मिनट बन नहीं रहा यार, चलो इसको रहने दो, हम लोग हाथ से बनाएंगे, ठीक है। इससे बन नहीं रहा है, इससे बन नहीं रहा है, क्या ये बन रहा है, चलो एक बार और ट्राई करते हैं। यस बन रहा है, देखो अब ये यहाँ पे ओवरलैप हो गया, ये यहाँ पे ओवरलैप हो गया। अब ये जो बना ये आपका एल रहेगा, ये आपका टी रहेगा। तो देखो ये जो ट्रायंगल है आपका, ये पूरा, ये आपका एल टी आर, समझा, ये आपका एल टी आर और यहाँ पे पी क्यू और ये आपका आर, पी क्यू आर, समझा। ये ऐसा आपका ट्रायंगल एक्चुअल में बनेगा, ये आपका रफ डायग्राम है, समझ में आ गया। तो कभी भी यार ऐसा क्वेश्चन आया तो डायग्राम ऐसे याद रखना, कैसे याद रखोगे, क्योंकि यार आर जो है दोनों में है ना, इसको अलग अलग बना सकता हूं क्या मैं, ये ट्रायंगल पी क्यू आर, ये ट्रायंगल एल टी आर, ये P Q R L T, sorry L T R, अलग अलग नहीं बना सकते क्योंकि इसका आर और इसका आर सेम होना चाहिए, दोनों मैच होना चाहिए। तो दोनों मैच हो रहा है, देखो एल टी आर का भी आर, एल टी आर और पी क्यू आर एक ही जगह पे आ रहा है, तो मतलब ये हमारा करेक्ट फिगर बनेगा। इस प्रकार से हमारा रफ डायग्राम बनेगा। अब एक चीज है यहाँ पे देखो, इसको सॉल्व करने के दो तरीके हैं, एक तो डायरेक्ट हमेशा जो हम लोग कर रहे हैं वैल्यू निकाल के, वो भी कर सकते हो, सबका वैल्यू निकाल लो वो आ जाएगा, या तो दूसरा हमारा डायरेक्ट कंस्ट्रक्शन मेथड है। कैसा, देखो बताता हूं। सबसे पहले हम लोग को एक चीज पता है कि ये दोनों ट्रायंगल क्या है, सिमिलर है, तो हम लोग लिख देंगे ये ट्रायंगल मेरा P Q R is similar to triangle L T R, ये आपको पता है, जिसमें आपको पी क्यू का वैल्यू दिया है, क्यू आर का वैल्यू पी आर, मतलब एक ट्रायंगल पी क्यू आर का पूरा पूरा वैल्यू उन्होंने दे रखा है, पूरा पूरा पी क्यू आर का वैल्यू उन्होंने दे रखा है, करेक्ट है, सिंपल सी बात है, दे रखा है, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, ठीक है। और दूसरा यहां पे उन्होंने बोल रहा है कि ट्रायंगल पीक्यूआर को कंस्ट्रक्ट करो, एलटीआर को कंस्ट्रक्ट करो such that PQ upon LT is equal to three by four, मतलब एक रेशियो भी दे रखा है उन्होंने। तो सबसे पहले जब ये ऐसा होता है PQR is similar to triangle LTR, तो हम लोग बोल सकते हैं कि corresponding sides of similar triangle के हिसाब से हमारा ये जो आएगा PQ upon LT, PQ upon LT हो जाएगा, ठीक है, is equal to QR upon TR हो जाएगा और is equal to PR upon LR हो जाएगा, ठीक है। और ये क्यू होता है corresponding sides of similar triangle की वजह से होता है, ठीक है। इसको मान लिया इक्वेशन नंबर वन, इसका यहां पे एक लाइन भी खींच दो, यहां पे एक लाइन खींच दो इस प्रकार से, देखो यहां पे। अब एक और चीज दे रखा है उन्होंने PQ upon LT is equal to three by four, तो PQ upon LT is equal to three by four उन्होंने दे रखा है, इसको मान लो इक्वेशन नंबर टू, एंड इसके अकॉर्डिंगली ये पूरा चेंज होके मतलब सबका वैल्यू क्या हो जाएगा, क्योंकि ये PQ upon LT का वैल्यू थ्री बाई फोर है तो ये सभी का वैल्यू भी थ्री बाई फोर हो जाएगा, पिछले एग्जाम्पल के जैसा, पिछले एग्जाम्पल के जैसा हो जाएगा। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? समझ में आ रहा है? तो यहां पे हमारा जो नया वैल्यू मिलेगा वो क्या मिलेगा, that is PQ upon LT is equal to QR upon TR is equal to PR upon LR is equal to three by four. और ये कहां से आया, फ्रॉम वन एंड टू। यहां तक जो भी पहुंचे हम लोग कर रहे हैं ना दोस्तों, ये दोनों के दोनों सेम प्रोसीजर है जो हमने पहले के एग्जांपल में देखा है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जो मेथड है ना वो हम लोग वही यूज कर रहे हैं। अब आप देखो इसके दो तरीके मैंने ऑलरेडी बताए। एक तरीका क्या है कि आप क्या करो, अभी ये पीक्यू का वैल्यू, क्यूआर का वैल्यू, पीआर का वैल्यू ये दे रखा है उन्होंने, वो डाल दो इसमें, जिससे आपको एलटी का वैल्यू, टीआर का वैल्यू, एलआर का वैल्यू मिल जाएगा, जैसे हम हमेशा सॉल्व करते हैं। ये एक मेथड हो गया, उससे हम लोग कर सकते हैं कि नहीं कर सकते? बिल्कुल कर सकते हैं ना। तो चलो आ जाते हैं उससे, और दूसरा वाला भी लास्ट में बताऊँगा। देखो तो पीक्यू है यहाँ पे, ठीक है। अब देखो यहाँ पे पीक्यू बाय एलटी है, ठीक है, PQ by LT, PQ का वैल्यू 4.2 है, तो 4.2 by LT is equal to QR का वैल्यू दे रखा है उन्होंने 5.4 अपॉन क्या है नीचे TR is equal to PR का वैल्यू दे रखा है उन्होंने 4.8 अपॉन एलआर, ठीक है, एंड ये पूरे is equal to 3/4। और यहाँ पे क्लियर कट पता चल रहा है कि ये जो एल टी, टी आर और एल आर है इसका फोर्थ है, मतलब फोर पार्ट में डिवाइड होगा, वो सेक्शन के तौर पे काम आएगा आपको, जो मैं आपको एक और मेथड बताने वाला हूँ, ठीक है। ये देखो ध्यान से, एक और मेथड बताऊँगा, उसके लिए तैयार रहना। पहले इसको सॉल्व करते हैं। चलो इसको लेंगे हम लोग, तो 4.2 divide by L T is equal to three by four, तो यहाँ से आपको क्या मिलेगा, एल टी मिलेगा। निकालो एल टी का वैल्यू, एल टी का वैल्यू अब डायरेक्ट, अब डायरेक्ट निकालो, डायरेक्ट निकालो, एल टी का वैल्यू क्या आ जाएगा मुझे बताओ फटाफट से। एल टी का वैल्यू डायरेक्ट निकालो, क्या आ जाएगा, 4.2 मल्टीप्लाई बाय 4। मैं कैलकुलेटर यूज कर लूं फटाफट सॉल्व करने के लिए, आप लोग मत करना कैलकुलेटर, मैं फटाफट सॉल्व करना क्योंकि मेरे को दूसरा मेथड भी बताना है आपको, ठीक है। इसको मैं साइड रखता हूं और फटाफट सॉल्व करता हूं। देखो 4.2 multiply by 4 is equal to and ये डिवाइडेड बाय 3, तो आपका वैल्यू आया 5.6, मतलब एल टी का वैल्यू आ गया 5.6, एल टी का वैल्यू 5.6। वैसे ये वाला ले लो तो 5.4 divide by T R is equal to three by four, ठीक है। तो इसमें टी आर का वैल्यू मिल जाएगा, T R is equal to this multiply by this, that is 5.4 multiply by 4, ठीक है, एंड होल डिवाइडेड बाय, ठीक है, होल डिवाइडेड बाय 3, 7.2 आ गया, इसका वैल्यू आ गया 7.2, ठीक है। ये इतना समझा। अब तीसरा क्या है, ये वाला देखो, और मुझे माफ कर देना क्योंकि मैं कैलकुलेटर यूज कर रहा हूं, आपको अलाउ नहीं है। मैं क्यों कर रहा हूं, क्योंकि इसका वैल्यू थोड़ा और फास्ट निकाल पाऊं, वैसे तो आप लोग निकाल पाओगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ये पहला मेथड है। दूसरा मेथड और मजेदार है जिसमें आपको कैलकुलेशन करने की जरूरत ही नहीं, बताऊँगा देखो कैसे, ध्यान से देखना। ये पहला मेथड समझ लो कि अगर ऐसा कुछ एग्जाम्पल आया जिसमें सेम सेम ओवरलैप हो रहे, ऐसा कुछ आया, तो उसके दो मेथड है सॉल्व करने के लिए। एक नॉर्मल मेथड जो हमेशा हम करते हैं सबका वैल्यू निकाल के, और दूसरा एक डायरेक्ट मेथड जिसमें कंस्ट्रक्शन करना पड़ेगा और डायरेक्ट आ जाएगा आंसर। पहले इसको समझ लेते हैं। तो ये क्या है, 4.8 upon L R is equal to three by four, तो जिससे हम लोग को एल आर का वैल्यू मिल जाएगा। बताओ एल आर कैसे आएगा, क्या ये 4.8 मल्टीप्लाई बाय 4 करो, 4.8 मल्टीप्लाई बाय 4, ठीक है, और ये डिवाइडेड बाय कितना हो जाएगा 3।
divided by three, six point four आ रहा है, आ गया तीनों का वैल्यू। अब बस आपको कंस्ट्रक्शन करना है, ठीक है, क्या करना है, कंस्ट्रक्शन। समझ में आ गया ये चीज, तीनों वैल्यू मिल गया। अब दोनों ट्रायंगल का वैल्यू पता चल गया, ड्रॉ कर लो। सबसे पहले क्या ड्रॉ करोगे, यहां पे आप देखो ये आर क्यू है, मतलब क्यू आर का वैल्यू पता है क्या आपको, देखो क्यू आर का वैल्यू पता है 5.4, तो सबसे पहले आप क्या ड्रॉ करोगे, क्यू आर का वैल्यू जो कि होगा 5.4। तो यहां पे क्यू आर का वैल्यू कितना है 5.4, ये क्यू आर है ना, आर क्यू मतलब क्यू आर, क्यू आर का वैल्यू 5.4 है, तो यहां पे आपका क्या है, क्यू है, और यहां पे आपका आर है, ठीक है, और दोनों का वैल्यू कितना है 5.4। इतना समझा। लेकिन इसी के आगे है क्यूटी, इसी के आगे आपको दिख रहा है क्यूटी। अब क्यूटी का वैल्यू तो मेरे पास है नहीं, क्यूटी का वैल्यू तो है नहीं, समझ में आ रहा है मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं, लेकिन वैल्यू निकलेगा। देखो अब एक और चीज है, यहां पे अगर आप देखोगे कि आरटी का वैल्यू है मेरे पास, ये टोटल आरटी का वैल्यू है मेरे पास, टीआर, आरटी मतलब टीआर का वैल्यू 7.2 है, तो मतलब पूरा आरटी का वैल्यू कितना है 7.2 है। तो यहां से आर से लेके, आर से लेके पूरा 7.2 ड्रॉ कर सकते हो, आर से लेके पूरा 7.2, समझ लो यहां तक आया होगा, तो यहां पे आपका आर से लेके 7.2 ड्रॉ हो गया और ये आ गया टी, और ये पूरा जो है, ये पूरा जो होगा, ये पूरा आरटी का वैल्यू ये कितना होगा 7.2 होगा, यहां से लेके यहां तक। समझ में आया आरटी का वैल्यू, आरटी का वैल्यू 7.2, समझा। अब दूसरा देखो, ये आरपी दिया हुआ है आपको, ठीक है, आरपी दिया हुआ है कितना, आरपी, आरपी क्या होता है, पीआर, आरपी मतलब पीआर 4.8 दिया है, लेकिन ये पूरा ट्रायंगल आप देखो ये एलआर है, एलआर का वैल्यू दिया है क्या, एलआर का वैल्यू 6.4 है, तो क्या मैं मेरे कंपास में 6.4 लेके इस प्रकार से कट कर सकता हूं, तो समझ लो यहां पे रखा और इस प्रकार से मेरा आर्क कट हुआ, कितने का, 6.4 का एलआर, ये पूरा एलआर है ना, तो 6.4 का कट हुआ, और यहां पे क्या है, एलटी है, तो एलटी का वैल्यू 5.6 है, तो यहां पे 5.6 लूंगा और टी पे रख के इस प्रकार कट करूंगा तो मुझे एक पॉइंट मिलेगा और वो पॉइंट रहेगा मेरा एल का पॉइंट। अब मैं क्या करूंगा, बस इसको यहां से ज्वाइन करूंगा और इसको यहां से ज्वाइन करूंगा। समझा यहां तक, यहां तक समझा दोस्तों, ये पहला ही मेथड चल रहा है बीबी, ट्रेडिशनल मेथड जो हमेशा हम करते हैं, ये यहां तक समझा। अब मेरा ना सबसे बड़ा वाला ट्रायंगल ड्रॉ हुआ है, कौन सा, एल टी आर ड्रॉ हुआ है, एल टी आर, लेकिन उसके अंदर ही है मेरा पी क्यू आर, तो क्यू का पॉइंट तो मिला हुआ है मेरे को, क्यू का पॉइंट तो मिला हुआ है ना। अब यहां पे पी आर जो है बीच में, पी आर जो है, पी आर किधर है देखो, P R, P R, P R, P R, P R, P R का वैल्यू 4.8 है, यहां पे 4.8 ले लो और यहां पे आर पे रख के 4.8 जहां होगा वहां कट कर देना, तो आपको एक पॉइंट मिल जाएगा जो कि होगा आपका पी पॉइंट। अब ये पी पॉइंट मिल गया, ये क्यू पहले से ही है, इसको ले लो और यहां से इसको ज्वाइन कर लो, बन गया आपका इसके जैसा दिखने वाला ट्रायंगल जिसका नाम क्या है, ट्रायंगल पी क्यू आर और एल टी आर, दोनों का पॉइंट आर सेम, इस प्रकार से बन गया। बस आपको इसमें नंबरिंग करना है, नंबरिंग मतलब जो जिसका जो सेंटीमीटर है वो लिख के डाल दो। तो ये आपका ओरिजिनल मेथड है, समझा, ये समझा। एक और मेथड बताता हूं, ध्यान से सुनना, ये अपना ट्रेडिशनल मेथड है जिसमें आपको तीनों का तीनों वैल्यू निकालना है और सॉल्व करना है, समझ में आ गया। अब लेकिन एक और मैं बताने जा रहा हूं, कि यहां तक हम लोग आ गए। अब मुझे ये तीनों वैल्यू नहीं निकालना है, समझ लो मुझे इतना मेहनत नहीं करना है, तो मैं डायरेक्ट क्या करूंगा, PQR का वैल्यू मुझे पता है तो मैं PQR draw कर सकता हूं। तो सबसे पहले मैं क्या ड्रॉ करूंगा, PQR draw करूंगा। तो मैं क्या करता हूं, PQR draw करता हूं। देखो यहां पे मैं ड्रॉ करूंगा, सबसे पहले क्या है मेरे पास, PQR draw करने के लिए RQ चाहिए, मतलब QR चाहिए 5.4 सेंटीमीटर का, मैं ड्रॉ कर लूंगा 5.4 सेंटीमीटर का RQ, this is R, this is Q, ये हमारा 5.4 सेंटीमीटर है, समझ लो ये मैंने ड्रॉ किया। दूसरा ये P, PR का वैल्यू मुझे पता है, देखो दिया हुआ है, देखो ये भूल जाओ अभी, ये मुझे नहीं पता, ये दूसरा मेथड बताने जा रहा हूं, लिख देता हूं यहाँ पे सेकंड मेथड, यहाँ पे लिख देता हूं मैं सेकंड मेथड, जिसमें हम लोग कोई भी कैलकुलेशन नहीं करेंगे और डायरेक्ट हमारा आंसर आ जाएगा। कैसे, देखो ध्यान से। तो मैं क्या निकालूंगा अभी, ये वाला पीआर का वैल्यू दिया हुआ है 4.8, तो यहां पे मैं क्या रखूंगा 4.8 रखूंगा और यहां पे आर कट करूंगा, समझ लो यहां पे इस प्रकार से मैंने आर कट किया 4.8 लेके। फिर क्यू से लेके यहां पे भी ज्वाइन होगा, तो क्यू से लेके यहां पे क्या है मेरा, देखो क्यू से लेके यहां पे क्या है, ये वाला बड़ा वाला ट्रायंगल का बात ही नहीं है क्योंकि मेरे को कैलकुलेशन नहीं पता है, समझ लो। तो ये PQ है, तो PQ का वैल्यू 4.82, 4.2 दिया हुआ है, तो अब मैं Q से 4.2 रखूंगा और यहाँ पे कट करूंगा, तो समझ लो मुझे एक पॉइंट मिल गया यहाँ पे, और वो मेरा पॉइंट क्या होगा, P का पॉइंट होगा, ठीक है। वो कौन सा पॉइंट होगा मेरा, P का पॉइंट होगा। अब मुझे सिंपली इसको ड्रॉ कर देना है, PQ और QR को। ड्रॉ हो गया, ये PRQ यानी PQR मिल गया। लेकिन दोस्तों अब मुझे LTR भी ड्रॉ करना है, इसकी साइड में LTR भी ड्रॉ होगा, लेकिन LTR का मुझे कैलकुलेशन पता नहीं है क्योंकि मैं ये नहीं करने वाला, ये स्टेप नहीं करने वाला, डायरेक्ट करने वाला। तो LTR draw करने के लिए क्या करना पड़ेगा आपको, सिंपली are जो पॉइंट दिख रहा है वहां से एक एक्यूट एंगल का लाइन खींचना है। क्या करना है, एक एक्यूट एंगल का लाइन खींचना है। तो लेट सपोज आप क्या करो, एक एक्यूट एंगल का यहां से लाइन खींच दो। तो मैं आपको बता रहा हूं खींच के, एक्यूट एंगल मतलब क्या होता है, थोड़ा सा एंगल इस प्रकार से लाइन खींच देना है, ठीक है। फिलहाल मैं ये जो फोर पॉइंट फाइव पॉइंट फोर लिखा है इसको मैं साइड में हटा रहा हूं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए, ठीक है। यहां पे समझ लो एक्यूट एंगल मैंने ड्रॉ किया। अब आपको करना क्या है, अब ये जो आप बनाने जा रहे हो ये किसका बनाने जा रहे हो, ट्रायंगल एलटीआर का बनाने जा रहे हो। और ट्रायंगल एलटीआर का आप देखोगे, मतलब एलटी का देखोगे तो चार रेशियो दिया हुआ है, मतलब इसको चार हिस्सों में क्या करना है आपको डिवाइड करना है। तो कोई भी एक डिस्टेंस ले लो, ठीक है, कोई भी एक डिस्टेंस सुटेबल ले लो और उसको चार पार्ट में डिवाइड करो। क्या करोगे, चार आर्क खींचोगे। तो समझ लो यहां पे मैंने पॉइंट लिया, यहां पे मैंने अपना कंपास लिया, यहां पे रखा और एक आर्क यहां पे कट किया, फिर उतना ही मैंने एक आर्क यहां पे कट किया, उतना ही मैंने एक आर्क यहां पे कट किया और उतना ही मैंने एक आर्क यहां पे। तो चार मेरे को क्या मिल गए, आर्क मिल गए, समझ लो इस प्रकार से, ठीक है। क्या मिल गए, चार आर्क मिल गए, समझ में आ रहा है, चार आर्क मिल गए, क्लियर है, यहां तक क्लियर हो गया। अब आपको क्या करना है, इसको नेमिंग देना है। जैसे आर है तो ये हो जाएगा आर वन, ये हो जाएगा are to, ये हो जाएगा आर थ्री, ये हो जाएगा आपका आर फोर, समझा। अब आपको करना कुछ नहीं है, ये जो एंगल आपको दिख रहा है इस प्रकार से आपको क्या करना है, ये जो आर थ्री का पॉइंट है, ये आर थ्री को इस प्रकार से क्या करना है, इसको ज्वाइन कर देना है। आर थ्री को मैंने क्या किया, इसको ज्वाइन कर दिया, ठीक है। अब आर थ्री क्यू से मैंने जब ज्वाइन किया तो यहां पे एक एंगल आपको बन रहा हुआ दिख रहा है, ठीक है। अब ये एंगल पे आपको क्या करना है, ये एंगल पे आपको एक आपका लेना है आर्क अपने मन से, कोई भी एक आर्क यहाँ पे रखो और इस प्रकार से आर्क बनाओ। ये आर्क जो आपने बनाया उतना ही आर्क यहाँ पे भी बनाओगे। यहाँ पे आपने ये रखा, इस प्रकार बनाया, वैसे यहाँ पे रखोगे, इस प्रकार से एक आर्क बनाया आपने, इस प्रकार से, मतलब ये यहाँ पे रख के आपने ऐसा आर्क बनाया तो यहाँ पे रख के एक और आर्क बना दिया। फिर ये पॉइंट और ये पॉइंट के बीच का डिस्टेंस लिया कंपास में, ठीक है, इतना डिस्टेंस लिया और यहाँ पे रख के इसको कट किया, तो समझ लो यहाँ पे आपका क्या आया, एक पॉइंट आया। और उसके पहले आप एक काम करके रखो, पहले से क्या करके रखोगे, उसके पहले एक आप एक काम आपको पहले से करके रखना है कि ये जो पॉइंट्स है इसको एक्सटेंड करके रखना है, लंबा लंबा। ये जो पॉइंट्स है इसको आपको लंबा लंबा खींच के रखना है। खींच के रख दिया मैंने, ठीक है, ठीक है, यहाँ पे मैंने खींच के रख दिया लंबा लंबा, कोई प्रॉब्लम नहीं है यहाँ तक, ठीक है। अब वापस आ जाओ जो कर रहे थे आप, ठीक है। तो ये जो पॉइंट मिला यहाँ पे आपको, जो पॉइंट मिला इसके हेल्प से, ये पॉइंट से, स्केल की हेल्प से आपको क्या करना है, वो पॉइंट से पास को करके एक लाइन खींच देना है। जहां पे भी मीट होगा वो आपका मिल गया पॉइंट, और वो क्या होगा, दैट इज आपका जो ट्रायंगल बन रहा होगा ये पॉइंट होगा, दैट इज टी पॉइंट। तो ये आपका क्या बन गया, टी पॉइंट मिल गया, ठीक है। अब टी पॉइंट है, इसको यहां से भी जोड़ना है, लेकिन कहां पे जोड़ू, यहां जोड़ू, यहां जोड़ू, कहां जोड़ू, ये कहां से जोड़ू, मतलब इसके पैरेलल में जोड़ना होता है। तो इंजीनियरिंग में हमारे पास रोलर स्केल होता है, तो हम लोग इसके पैरेलल में डायरेक्ट ड्रॉ कर सकते हो, लेकिन आपके पास तो रोलर स्केल होगा नहीं, मतलब यूज नहीं करने को अलाउ नहीं है। तो आपको क्या करना है, सेम इस प्रकार से जैसे इधर पे आर्क ड्रॉ किया वैसे क्यू पे पॉइंट रखना है और एक सुटेबल आर्क यहाँ पे ड्रॉ करना है अपने ओन डिस्टेंस लेके। वैसे ही यहाँ पे रख के एक सुटेबल डिस्टेंस यहाँ पे आर्क ड्रॉ करना है। वो आर्क ड्रॉ किया, फिर यहां से लेके यहां तक का जो आर्क का डिस्टेंस है इन दोनों के बीच का, वही डिस्टेंस लेना है और इस पे लेके ऐसा कट मारना है। जहां पे भी आपने कट किया रहेगा, ये जो पॉइंट आपको मिलेगा उधर से आपको स्केल की हेल्प से आपको क्या करना है, ड्रॉ करना है, ठीक है। स्केल की हेल्प से आपको ड्रॉ करना है। एक मिनट रुक जाओ, ये थोड़ा हमारा टेढ़ा बन रहा है, ठीक है। आप लोग स्केल से बनाओगे तो अच्छा बनेगा, ठीक है। तो समझ लो यहाँ पे आपका इस प्रकार से कट हुआ, तो आपका जो स्केल होगा वो यहाँ से आपको ड्रॉ ड्रॉ कर देना है, आपका ऐसा आ जाएगा, ठीक है, इस प्रकार से बन जाएगा, समझ में आ रहा है। और ये जो पॉइंट मिलेगा ये आपका मिलेगा एल पॉइंट, तो ये बन गया एल टी और आर, ये आपका ट्रायंगल बन गया। देखो ये वाला आपका बन गया एल टी आर बन गया, और ये पी क्यू आर तो पहले से ही। तो this is the method number two. ये लोग बोलते हैं हार्ड है, लेकिन अगर आप इससे करोगे तो भी आपको इक्वली मार्क्स मिलेगा, और चाहे आप इससे भी करोगे तो भी आपको इक्वली मार्क्स मिलेगा, और दोनों ही मेथड लगभग इक्वल है, ठीक है। इसमें क्या होता है कि हमको कैलकुलेशन नहीं करना, डायरेक्ट बस कंस्ट्रक्शन। जिसको कंस्ट्रक्शन करने में ज्यादा मजा आता है वो ये मेथड करे, जिसको नहीं आता वो ये कर सकता है। बस इसको आपको कैलकुलेशन करने में थोड़ा सा टाइम लग जाएगा, यही एक ड्रॉबैक है इसका, बाकी कुछ नहीं। समझ में आ गया? तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर टू, ठीक है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। ये थर्ड क्वेश्चन है और आज के इस लेक्चर का आखिरी, क्योंकि चौथा आपको मैं होमवर्क देने वाला हूं, ठीक है। इसको फटाफट से देख लेते हैं और ये पूरा कंप्लीट करते हैं ध्यान से। देखो अब ये क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, एक ट्रायंगल आर एस टी है, एक्स वाई जेड है। देखो दोनों अलग अलग है, आर एस टी अलग, एक्स वाई जेड, मतलब ये दोनों अलग अलग ट्रायंगल बनेंगे। तो चलो रफ बना लो फटाफट से, तो रफ बना लेंगे हम लोग, दो ट्रायंगल बनेगा मतलब, ठीक है, दो ट्रायंगल अलग अलग बनेगा, एक ये ट्रायंगल, ठीक है, और एक ये ट्रायंगल, ठीक है। चलो नाम दे दो इसको, क्या है, एक का नाम है आर एस टी और एक का नाम है यहाँ पे एक्स वाई जेड, ठीक है, समझ में आ रहा है।
ठीक है, समझ में आ रहा है कि नहीं? ये आर एस टी हो गया या एक्स वाई जेड हो गया। आर एस टी में आर एस का वैल्यू दे रखा है 4.5 सेंटीमीटर, आर एस का वैल्यू 4.5 दे रखा है, आर एस टी का वैल्यू 40 डिग्री है। आर एस टी मतलब ये एस का एंगल 40 डिग्री दिया हुआ है, तो ये 40 होगा तो ये भी 40 होगा क्योंकि दोनों सिमिलर है, मैं आपको बताऊंगा। एस टी का वैल्यू 5.4 है, ये वैल्यू 5.4 दे रखा है। कंस्ट्रक्ट दोनों ट्रायंगल को करना है, R S upon X Y दिया है, कुछ नहीं है, बहुत सिंपल एग्जांपल है, कुछ ज्यादा कॉम्प्लिकेशन नहीं है। सबसे पहले दोनों ट्रायंगल सिमिलर लिख दो, triangle R S T is similar to triangle X Y Z. अगर ऐसा होता है तो तीनों के तीनों साइड क्या आ जाएंगे, रेशियो में आ जाएंगे, मतलब R S upon X Y is equal to S T upon Y Z is equal to R T upon X Z. ठीक है, कहां से आया? Corresponding sides of similar triangle के वजह से आया। इसको इक्वेशन नंबर 1 नाम दे सकते हो आप लोग। ठीक है, ये दे दिया, यहां पे एक लाइन खींच दो। ठीक है, चलो अब ध्यान दो, इसमें क्या क्या वैल्यू दिया हुआ है। आर एस का दिया है, एस टी का दिया है, आर एस का दिया, एस टी दिया, आर टी का कुछ वैल्यू है क्या? आर टी का वैल्यू कुछ है नहीं, तो इसको लेके कुछ मतलब नहीं है, ये थर्ड साइड को लेके मतलब नहीं है क्योंकि इसका कुछ वैल्यू दिया ही नहीं है। हमारे दोनों स्टार्टिंग के एग्जाम्पल पे तीनों का वैल्यू दिया होता था, तीन वैल्यू दिया होता था, 1 2 3, लेकिन यहाँ पे दो ही साइड का वैल्यू दिया और एक एंगल का वैल्यू दिया, तो ये लिखने की जरूरत नहीं। दूसरा चीज यहाँ पे रेशियो दे रखा है R S by X Y का वैल्यू, तो आर एस जो है, आर एस जो है अपॉन एक्स वाई है ना, एक्स वाई का जो वैल्यू है वो दे रखा है three by five, three by five दे रखा है। इसको मान लो इक्वेशन नंबर 2, तो दोनों को कंपेयर करेंगे तो हमें मिल जाएगा R S by X Y is equal to S T by Y Z, और ये तीसरा लेने का नहीं क्योंकि इसका कुछ वैल्यू ही नहीं है, उसका कुछ मतलब नहीं है, तो ये लेके मतलब नहीं है, तो सिर्फ दो ही लेंगे। तो R S by X Y S T by Y Z is equal to three by five हो जाएगा, और इसको मान लो आप इक्वेशन नंबर 3। ठीक है, इतना समझा। अब एक और चीज आप देखोगे क्वेश्चन में बोल रखा है कि angle R S T is equal to forty degree है, angle R S T forty degree है, और हमें एक पता है कि आर एस टी और एक्स वाई जेड सिमिलर है, तो मेरा सिंपली मैं क्या बोल सकता हूं कि एंगल आर एस टी जो होगा वो कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा एंगल किससे, एक्स वाई जेड से, क्योंकि ये जो एंगल है और ये जो एंगल है ये दोनों एक दूसरे को क्या होंगे, कॉन्ग्रुएंट होंगे, because ये रीजन क्या आएगा, corresponding angle of similar triangle, क्योंकि दो ट्रायंगल जब सिमिलर होते हैं तो दोनों के एंगल भी कॉन्ग्रुएंट होते हैं, साइड भी साइड रेशियो में आ जाते हैं और एंगल कॉन्ग्रुएंट होते हैं। इसका मतलब मेरा एंगल एक्स वाई जेड जो होगा वो भी 40 डिग्री होगा। ठीक है, ये भी 40 डिग्री होगा। यहां तक समझा। अब मेरे पास एक एंगल पता चल गया और यहां से मैं क्या करता हूं, साइड का वैल्यू फटाफट से निकाल लेता हूं। तो पहले सबसे पहले यहां पे मैं इसको एक लाइन खींचता हूं और यहां से मैं साइड का वैल्यू निकालता हूं। आर एस का वैल्यू दे रखा है 4.5, तो लिख दो यहाँ पे 4.5 divide by X Y is equal to S T का वैल्यू उन्होंने दे रखा है कितना, 5.7 divide by Y Z, divide by Y Z हो गया और is equal to three by five. अब एक एक करके सॉल्व कर लो। तो सबसे पहले हम लोग ये सॉल्व करेंगे तो एक्स वाई का वैल्यू मिल जाएगा। तो एक्स वाई का वैल्यू मिल जाएगा क्या, एक्स वाई का क्या हो जाएगा, 4.5 मल्टीप्लाई बाय 5 डिवाइड बाय 3, मतलब ये हो जाएगा फाइव फाइव जा twenty five, two carry five four जा twenty, twenty two, twenty two point five divide by three करके देखो, देखो ये ऐसा हो जाएगा ना 4.5। चलो इसको मैं पूरा आपको सॉल्व ही कराता हूँ ना, ये पूरा सॉल्व ही कराता हूँ, चलो, नहीं तो ना आप लोग कंफ्यूज हो जाओगे। मेरे लिए तो मैं कर लूंगा लेकिन आप लोग कंफ्यूज हो जाओगे। देखो ये पहले ले लो, ये है 4.5 डिवाइड बाय एक्स वाई है, और ये वैल्यू ले लो थ्री बाई फाइव ले लो, ठीक है। तो यहाँ से मिल जाएगा आप लोग को एक्स वाई का वैल्यू, ठीक है, एक्स वाई का वैल्यू मिल जाएगा, एक मिनट क्या कर रहा हूँ, एक्स वाई का वैल्यू मिल जाएगा जो कि ये 4.5 मल्टीप्लाई बाय 5 डिवाइड बाय 3, तो ये हो जाएगा 1.5 बाय 1.5, 15 फाइव सेवेंटी, सेवन पॉइंट फाइव आंसर आ जाएगा। तो X Y will be equal to 7.5, ठीक है। एक्स वाई का वैल्यू कितना आ गया, 7.5 आ गया, करेक्ट है, यहाँ तक करेक्ट है क्या, चेक कर लेते हैं एक बार, ठीक है। एक्स वाई का वैल्यू, क्योंकि छोटा सा मिस्टेक हो जाता है फिर हमें आने, आने वाले टाइम में दिक्कत दे देता है, ठीक है ना, नहीं तो पूरा एग्जाम्पल रॉन्ग हो जाएगा। तो 7.5 करेक्ट आ रहा है यहाँ तक, ठीक है। अब यहाँ पे देखना नेक्स्ट है, अब देखो एनर्जी लेवल वापस से ला रहा हूँ, थकान हो रहा था मुझे भी यार, कंटिन्यूस बड़बड़ बड़बड़ बोले जा रहा हूँ, बोले जा रहा हूँ, बोले जा रहा हूँ, थक जाता हूँ मैं भी यार। इसके पहले दो लेक्चर ऑलरेडी रिकॉर्ड कर चुका हूँ, इलेवंथ के लिए और ट्वेल्थ के लिए, थक गया हूँ लेकिन कंप्लीट करा के छोड़ूंगा। देखो ध्यान से, एक्स वाई 7.5 आ गया। अब वैसे ये निकाल लो, ये क्या है 5.7 divide by Y Z is equal to three by five है, तो यहां से मिल जाएगा मुझे वाई जेड का वैल्यू जो कि हो जाएगा 5.7 मल्टीप्लाई बाय 5 डिवाइड बाय 3, ठीक है। तो ये हो जाएगा नाइनटीन थ्री ज़ा फिफ्टी सेवन होता है, तो one point nine multiply by five मतलब नाइनटीन फाइव ज़ा, नाइनटीन फाइव ज़ा कितना होता है, नाइनटीन फाइव ज़ा नाइन्टी फाइव होता है, नाइन पॉइंट फाइव आंसर आएगा क्या, नाइन पॉइंट फाइव बिल्कुल सही आ रहा है यार, करेक्ट यार, मेरा जवाब ही नहीं, क्या बात है राहुल यार, मजा आ गया। कभी कभी मैं अपने कैलकुलेशन में बहुत खुश हो जाता हूँ क्योंकि मेरा कैलकुलेशन ना वर्बली बहुत स्ट्रॉन्ग है, मैं ना सब मन में कैलकुलेशन करके आंसर निकालता हूँ। और मैं जब टेंथ में था ट्वेल्थ में था ना, मैं ऐसे ही बहुत फास्ट करता था, मुझे कैलकुलेटर की जरूरत नहीं पड़ती थी। कभी कभार मैं यूज करता हूँ कैलकुलेटर, ऐसी बात नहीं है, लेकिन बहुत अच्छा लगता है कि मैं बहुत फास्ट निकालता हूँ, ठीक है। तो Y Z is equal to nine point five centimetre आ गया। अब मेरे पास एक्स वाई है, वाई जेड है और एक एंगल है, तो मैं ड्रॉ कर सकता हूं। सबसे पहले मैं क्या ड्रॉ करूंगा, आर एस टी। अब आर एस टी में आप देखोगे तो दो साइड दिया हुआ है, एक एंगल दिया है, ड्रॉ कर सकता हूं। चलो यहाँ पे एक लाइन खींच दो सबसे पहले, और कलर चेंज कर लेता हूं मैं, मैं ग्रीन ले लेता हूं। तो सबसे पहले मैं आर एस टी ड्रॉ करूंगा। आर एस टी के लिए नीचे क्या है, एस टी, तो सबसे पहले मैं एस टी ड्रॉ करूंगा। यहाँ पे स्केल ले लो, एस टी ड्रॉ कर लो। कितना है एस टी का वैल्यू, 5.4 है ना, तो एस टी ले लो 5.4 का, ये एस बराबर ये टी, ये कितना होगा 5.4 का ले लिया एस टी। उसके बाद आपको ये 40 डिग्री ड्रॉ करना है, तो आपका प्रोट्रैक्टर होता है आपके हाथ में, वो चंदा मामा इस प्रकार का डिवाइस होता है ना आपके पास, इसमें ऐसा आ, लिखा होता है बहुत सारा, ठीक है, चंदा मामा बोलते हैं हम लोग उसको, प्रोट्रैक्टर, वो रखना है यहाँ पे, और यहाँ से 40 डिग्री का लाइन खींचना है, ठीक है। हमारे पास नहीं है वो, तो हम लोग यहाँ से सीधा सीधा एक लाइन खींचेंगे, समझ लो ये 40 डिग्री का होगा, इतना होगा ना 40 डिग्री, इतना तो आता होगा 40 डिग्री, समझ लो ये 40 डिग्री का हमने लाइन खींचा। उसके बाद ये आर एस है 4.5, आर एस का वैल्यू कितना है 4.5। अब आपके कंपास में स्केल से मेजर करके 4.5 लेना है, एस पे रखना है और यहां से कट मारना है 4.5, तो यहां पे आ गया समझ लो आपका 4.5। तो इस प्रकार से जो पॉइंट मिला ये आपका क्या मिला, आर मिला, ठीक है। और यहां से इसको ज्वाइन कर लो, ये आपका टी ज्वाइन हो गया, तो ये आपका पूरा का पूरा बन गया आर एस टी। इसका एंगल है 40 डिग्री, इसका मेजर है 4.5 और ये आपका 5.4, ये आपका बन गया आर एस टी। वैसे दूसरा वाला एक्स वाई जेड, जिसमें आपको एक्स वाई का वैल्यू मिल गया है, वाई जेड का वैल्यू मिल गया है और एंगल वाई भी मिल गया है, तो निकाल लेंगे।
ड्रॉ करो, कैसे ड्रॉ करोगे? सबसे पहले ये ड्रॉ करोगे वाई जेड, तो वाई जेड के लिए एक स्ट्रेट लाइन खींचना है आपको। कितना है वाई जेड का वैल्यू? देखो वाई जेड 9.5 सेंटीमीटर, तो यहाँ से 9.5 थोड़ा बड़ा आएगा मतलब, ठीक है, 9.5 ड्रॉ कर लेना। क्या नाम है इसका? वाई जेड। उसके बाद वाई का एंगल है ये 40 है, तो ये भी 40 था, हमने निकाला हुआ है। एक्स वाई जेड का वैल्यू 40 डिग्री है, तो यहाँ से आप 40 डिग्री ड्रॉ कर लो। सबसे पहले समझ लो यहाँ पे रखना है और 40 डिग्री इस प्रकार से आएगा, समझ लो आपका 40 डिग्री आपने ड्रॉ कर लिया, ठीक है, 40 डिग्री, 40 डिग्री का ड्रॉ कर लिया, ठीक है। अब ये एक्स वाई का वैल्यू है यहाँ पे, एक्स वाई का वैल्यू कितना है हमारे पास 7.5, मतलब 7.5 आपके कंपास में लेना है, वाई पे रखना है और 7.5 कट करना है, तो लगभग यहाँ पे समझ लो 7.5 यहाँ पे आ गया, यहाँ पे आपने कट किया और वो जो पॉइंट मिला वो क्या मिला आपको, एक्स मिला, तो ये एक्स मिल गया आपको और बस कुछ करना नहीं है, एक्स मिल गया है तो इसको जोड़ देना है जेड के साथ, तो ये बन गया आपका पूरा का पूरा ट्रायंगल एक्स वाई जेड। ये एंगल था आपका 40 डिग्री, ये वाई जेड आपने ड्रॉ किया था 9.5 सेंटीमीटर का, ये एक्स वाई आपको आपने ड्रॉ किया था किसका 7.5 सेंटीमीटर का, और ये बन गया आपका triangle R S T and X Y Z. Clear, simple है दोस्तों, यहां तक क्लियर हो गया, यहां तक क्लियर मतलब पूरा एग्जाम्पल ही सॉल्व हो गया। तो पूरा बेहतरीन तरीके से ये पूरा का पूरा एग्जाम्पल हमने सॉल्व कर दिया है और इसी के साथ आज का ये जो लेक्चर है और आज का जो Practice Set है ये होता है कंप्लीट। 4.1 बेहतरीन तरीके से सॉल्व कर लिया पूरा बेसिक्स के साथ। उम्मीद करता हूं काफी ज्यादा मजा आया होगा आपको हमारे साथ पढ़ के। ऐसे ही 4.2, 4.3 जो भी इस चैप्टर में Practice Set है वन बाय वन लेकर आते रहेंगे और आप लोग को बताते रहेंगे। तो इसी के साथ आज का लेक्चर समाप्त होता है, लेकिन एक रिक्वेस्ट है, एक बड़े भाई होने के नाते, एक सर होने के नाते और आप लोग को कंटिन्यूस इतने सालों से पढ़ा रहा हूं उसके नाते कि यार हमारे वीडियोस को जब आप देखते हो तो सबसे पहले तो लाइक कर दो यार और अपने दोस्तों को शेयर करके बताओ, क्योंकि आज भी कई सारे ऐसे दसवीं के बच्चे हैं जिनको पता नहीं है JR Tutorials के बारे में और वो इतना बेहतरीन तरीके से हम पढ़ाते हैं उनको वो नहीं पता है, तो प्लीज शेयर करते रहना, ठीक है। और ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करना, वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, और चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करना दोस्तों, ठीक है। तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.